अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to at the rate सात सौ छियासी kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ sahjan Ki Tari wali sabji की रेसिपी शेयर करूंगी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी होती है और बनाने में भी बहुत आसान तरीका है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 300 ग्राम सहजन को अच्छे तरीके से धोकर सुखा लिया था, उसके बाद कट करके लिया है और एक आलू भी ऐड करूँगी। अगर आपको आलू पसंद नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। तो सहजन आलू को कट करके ले लिया है, इसको रख देते हैं साइड में। अब एक यहाँ पर मैंने मिक्सी जार लिया है, इसमें दो हरी मिर्च को कट करके डालेंगे और एक मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके डालेंगे। हाफ इंच अदरक का टुकड़ा और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ को इसके अंदर डालेंगे और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके लेंगे। छोटा चम्मच से सरसों लेंगे, एक छोटा चम्मच, और हाफ चम्मच खड़ा जीरा और खड़ा काली मिर्च हाफ हाफ चम्मच लेंगे और आधा चम्मच धनिया पाउडर लेंगे और इसको एक स्मूथ सा पेस्ट रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने पेस्ट रेडी कर लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। चलिए अब चलते हैं चूल्हे की तरफ। यहाँ पर मैंने गैस ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दिया है और उसके अंदर एक बड़ा चम्मच तेल डाल दिया है। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया तो कटे हुए सहजन को तेल के अंदर डालेंगे और इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे ताकि जो सहजन का कच्चापन है वो निकल जाए। एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही इजी रेसिपी है और उतना ही टेस्टी भी बनती है। तो मैंने यहाँ पर लगभग तीन से चार मिनट तक सहजन को भूना है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। तो जो कटा हुआ आलू हम लोगों ने रखा था काट कर उसको ऐड करेंगे और दो मिनट तक इसको भूनेंगे। सहजन और आलू को और दो मिनट तक मैंने भूना है फ्रेंड्स और ये बिल्कुल अच्छे तरीके से भुना गया है। इस स्टेज पर हम लोग एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक डालकर ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है, सिर्फ तीन से चार बार इसको चलाएंगे क्योंकि नमक पानी जल्दी छोड़ देता है ना, और चलाकर सहजन आलू को किसी बर्तन में हम लोग निकाल लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा सहजन आलू बिल्कुल अच्छे तरीके से भुना गया है। तो इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेते हैं और सेम कढ़ाई में मैं एक कप तेल डाल दी हूँ। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया था तो एक चम्मच मेथी दाना डालेंगे। मेथी दाना जब चटक जाए तो जो हम लोगों ने आ, मसाला रेडी किया हुआ था, मसाले को तेल के अंदर डालेंगे और एक से दो बार चला लेंगे। अब हम लोग यहाँ पर डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने अकॉर्डिंग डालिएगा, ध्यान रखिएगा सहजन भूनते समय भी हम लोगों ने नमक डाला था। एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। लाल मिर्च भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना कम ज़्यादा खाना पसंद करते हैं। और इन मसालों को अच्छे तरीके से चलाते हुए लगभग तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। तो मैंने यहाँ पर तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर मसाले को भून लिया है फ्रेंड्स। हमारा मसाला अच्छे तरीके से भुना गया है, आप देख सकते हैं मसाले से तेल रिलीज हो गई है। तो आलू को डालेंगे। मैंने सहजन में से आलू को अलग कर लिया था क्योंकि आलू थोड़ा सा ज़्यादा समय लेता है कुक होने में। तो पहले मैंने आलू को डाल दिया है मसाले में ताकि ये कुक भी हो जाए और अच्छे तरीके से भुना भी जाए, दोनों काम हो जाएगा साथ साथ में। उसके बाद हम लोग सहजन को ऐड करेंगे। तो आलू अच्छे तरीके से भुना गया था तो मैंने यहाँ पर सहजन को भी ऐड कर दिया है और यहाँ पर एक मीडियम साइज़ के टमाटर को भी कट करके ऐड किया है। अगर आपको ज़्यादा टमाटर पसंद है तो बड़े साइज़ के टमाटर को भी आप डाल सकते हैं। और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर डालकर इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे। और इस तरीके से आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही आसान रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी बनती है। फ़िश करी का स्वाद आता है, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और यहाँ पर मैं पानी ऐड कर दे रही हूँ। और आपके पास धनिया पत्ता होगा तो धनिया पत्ता डाल दीजिएगा, मेरे पास नहीं था इसलिए नहीं डाला। और ढककर तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे। तीन से चार मिनट कुक करने के बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमारा आलू और सहजन बिल्कुल ही कुक हो गया है अच्छे तरीके से और sahjan Ki sabji बनके रेडी हो गई है। और इसको हम लोग फ्लेम को ऑफ कर देंगे और किसी बर्तन में सर्व कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक बाउल में सर्व कर लिया है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं देखने में कितना टेस्टी लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी है और ये हेल्दी भी होती है, तो ज़रूर ट्राई करें। सहजन आलू की सब्ज़ी की रेसिपी बहुत ही आसान रेसिपी है। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी। आ, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक्स फॉर वॉचिंग।